दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों रेलवे की बड़ी सौगात, अब बिना टिकट यात्रा करने पर भी टीटी को नहीं देना होगा जुर्माना। जी हाँ दोस्तों, हमारे देश की रेलवे यात्रा का सबसे सुगम और लोकप्रिय साधन है, क्योंकि आम लोग रेलवे का वहन आसानी से कर सकते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि लोग जल्दीबाजी में बिना टिकट के ट्रेन पर चढ़ जाते हैं, लेकिन मुसीबत तब आती है जब उनका सामना टीटी से होता है। टीटी के आने से ज्यादातर लोग घबराते हैं क्योंकि उनके लगता है कि टीटी उन्हें पकड़ लेगा और तो भारी जुर्माना उन्हें देना पड़ सकता है। भारतीय रेल ने यात्रियों की सुरक्षा का ख्याल रखते हुए नए नियम में बदलाव किया है। ऐसे में आपको अब घबराने की जरूरत नहीं है। रेलवे ने किसी वजह से टिकट न लेने वाले और वेटिंग टिकट वालों के लिए नई घोषणा की है। वे अब अपनी टिकट ट्रेन में ही ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास टिकट नहीं है और आप दस रुपए के अतिरिक्त शुल्क देकर के यात्रा के दौरान ट्रेन में ही टीटी से टिकट ले सकते हैं। रेलवे ने अब टीटी को हैंड हेल्ड मशीन दे दी है, जिसमें आपका नाम टिकट निर्धारित किराए के मुताबिक आपको देना होगा। यह मशीन रेलवे के पैसेंजर रिजर्वेशन सिस्टम के सर्वर इंटरनेट द्वारा कनेक्ट रहेगा। फिलहाल यह सुविधाएं अभी सिर्फ सुपरफास्ट ट्रेन के लिए हैं। जल्द ही रेलवे ने सभी ट्रेनों में यह आरंभ हो जाएगी। इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए आपको टिकट चेकिंग से पहले टीटी से संपर्क करना होगा और पैसा का भुगतान कर अपने गंतव्य स्थान पर टिकट बनवाना होगा। यदि आप टिकट चेकिंग के दौरान बिना टिकट के पकड़े जाते हैं तो आप इस सुविधा से लाभ नहीं ले सकते हैं और आपको पेनाल्टी भरना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, राहुल गांधी बोले मोदी की ताकत उनकी इमेज है, मैं हकीकत सामने ला दूंगा। जी हाँ दोस्तों, चार चरणों के चुनाव खत्म हो गया है और तीन चरणों का चुनाव अभी बाकी है। सियासी सरगर्मी उफान पर है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी लगातार बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साध रहे हैं। इंडिया टुडे में दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि मिस्टर मोदी और बीजेपी चुनाव नहीं जीत रही है, कांग्रेस की अगुवाई में यूपीए सरकार बनेगी। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि 23 मई को जनता अपना फैसला सुनाएगी। इस दिन जनता का तय होगा कि कौन देश का अगला प्रधानमंत्री बनेगा। जी हां दोस्तों, यूपीए सरकार बन सकती है, मोदी और बीजेपी चुनाव नहीं जीत रहे हैं। न्याय योजना पर राहुल गांधी ने कहा है कि इसका बोझ मिडिल क्लास पर नहीं आएगा। इस योजना के जरिए हर परिवार को मदद मिलेगी। मैं प्रधानमंत्री मोदी की तरह झूठे वादे नहीं करता। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ताकत उनकी इमेज है, मैं हकीकत सामने ला दूंगा, मैंने ऐसा करना शुरू भी कर दिया है। जी हां दोस्तों, राफेल डील के सवाल से जुड़े राहुल गांधी ने कहा है कि उनकी जांच होनी चाहिए। प्रधानमंत्री मोदी ने सभी नियमों को दरकिनार करके अंबानी को तीस हजार करोड़ रुपए का फायदा पहुंचाया है। प्रधानमंत्री मोदी की जांच होनी चाहिए। सर्जिकल स्ट्राइक पर राहुल गांधी ने कहा है कि मनमोहन सरकार ने हमने तीन बार सर्जिकल स्ट्राइक किए, लेकिन हमने इसका कभी ढिंढोरा नहीं पीटा।
सेना पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। दो सीटों से चुनाव लड़ने पर राहुल गांधी ने कहा है कि मैं कभी अमेठी और वाराणसी को लेकर के कोई फैसला नहीं लिया। मैं दक्षिण को एक संदेश देना चाहता हूं कि वे महत्वपूर्ण है। अमेठी में मुझे हार का कोई डर नहीं है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है cyclone fani. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा फनी प्रभावित राज्यों को दी जाएगी हजार करोड़ की मदद। जी हाँ दोस्तों, शुक्रवार सुबह करीबन 9 बजे से उड़ीसा के समुद्री तटों पर फनी तूफान 245 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से टकराया। इस दौरान समुद्री तट के पास पेड़ पौधे और कच्चे मकान सब कुछ उखड़ गए। उड़ीसा के पास से लगातार कई तस्वीरें सामने आ रही है जो भयावह है। इसी बीच भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज राजस्थान के हिंदौड़ में चुनावी सभा को संबोधित किया। फनी तूफान पर उन्होंने चिंता व्यक्त की। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार लगातार प्रभावित राज्यों के संपर्क में है और हालात से निपटने के लिए मैं खुद समीक्षा बैठक बुला रहा हूं। प्रभावित राज्यों को हजार करोड़ से ज्यादा पहले ही मदद के लिए तैयार मुहैया करा जा चुकी है। आपको बता दें कि फनी को लेकर के बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उच्च स्तरीय बैठक बुलाई थी और केंद्र सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों को निर्देश दिया था कि वे प्रभावित राज्यों के अधिकारियों के साथ संपर्क बनाए रखें, आवश्यकता अनुसार राहत और बचाव कार्यों के लिए प्रभावी कदम उठाएं। गौरतलब है कि उड़ीसा के तट को पार करने के बाद फनी बंगाल के दस्तक देगा। फनी तूफान के कारण पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने 48 घंटे के लिए अपनी सभी चुनावी सभा को रद्द कर दिया है। वहीं सभी सरकारी स्कूलों को आज से गर्मियों की छुट्टी के लिए घोषित बंद कर दिया गया है। तटीय जिलों के काफी प्रभावित होने का अंदेशा गर्मियों की छुट्टी के समय से पहले फनी को ध्यान में रखते हुए गर्मियों की छुट्टी समय से पहले कर दी गई है। इस चक्रवात से गंजाम, गणपति, खुर्दा, पुरी, जगत सिंहपुर, केंद्रपाड़ा, भद्रक, जाजपुर और बालासोर सहित उड़ीसा के कई तटीय जिलों को ज्यादा प्रभावित होने की आशंका है। आपको बता दें कि हावड़ा, हुगली, झारग्राम, कोलकाता तेज हवाएं चल रही है और वहां पर बारिश हो रही है। इसी तरह पश्चिम बंगाल के पूर्वी और पश्चिमी मेदिनीपुर, दक्षिणी और उत्तरी परगना, हावड़ा, हुगली, झारग्राम, कोलकाता जिलों के साथ आंध्र प्रदेश की श्रीकाकुलम, विजयनगरम और विशाखापट्टनम जिलों में इस तूफान से प्रभावित होने की आशंका है। उड़ीसा में भुवनेश्वर, गणपति, केंद्रपारा और जगत सिंह इलाके में भी तेज बारिश चल रही है और वहां पर तेज हवाएं चल रही है।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, नवजोत सिंह सिद्धू ने ली स्मृति ईरानी की चुटकी, बोले 2024 में चुनाव से पहले एलकेजी में एडमिशन लेनी होगी। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू ने लगातार बीजेपी पर हमलावर हो रहे हैं। अब उन्होंने स्मृति ईरानी पर सीधा निशाना साधा है। सिद्धू ने स्मृति ईरानी पर चुटकी ली और नवजोत सिंह सिद्धू ने ट्वीट करके कहा है कि स्मृति ईरानी जी 2014 में बीए पास की थी, 2019 में चुनाव में 12वीं पास हो गई। मुझे लगता है कि 2024 में चुनाव से पहले वो एलकेजी में एडमिशन लेनी होगी। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी अमेठी से चुनाव लड़ रही हैं। उन्होंने चुनाव आयोग के दिए हलफनामे में घोषित किया है कि वे ग्रेजुएट नहीं है। यह पहली बार है जब उन्होंने चुनावी हलफनामे में साफ लिखा है कि उन्होंने 3 साल की डिग्री कोर्स पूरा नहीं किया है।
हलफनामे में स्मृति ईरानी ने बताया है कि उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के school of open learning bachelor of commerce part 1
इस कोर्स पर वर्ष उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे लिखा है। इसका अर्थ है कि उन्होंने इस साल डिग्री शुरू नहीं की है, लेकिन इसे पूरा भी नहीं किया है। उन्होंने कोष्टक में लिखा है कि तीन साल की डिग्री अपूर्ण। हलफनामे के अनुसार स्मृति ने उन्नीस सौ इक्यानवे में हाई स्कूल की परीक्षा पास की, उन्नीस सौ तिरानवे में इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की। इससे पहले 2014 में अमेठी सीट में पहली बार चुनाव लड़ने के दौरान स्मृति ईरानी ने हलफनामे में लिखा था कि उन्नीस सौ चौरानवे में उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग में bachelor of commerce part one. जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, नतीजे बदलेंगे कई राज्यों के सियासी समीकरण, यहाँ भाजपा के सामने हो सकती है नई चुनौती।
किया।
जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 के मतगणना के बाद प्रमुख गठबंधनों की जीत या हार तीन राज्यों की सियासी समीकरण में व्यापक बदलाव लाएगी। भाजपा की अगुवाई वाली राजद की जीत में स्थिति में पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस और मध्य प्रदेश के साथ कर्नाटक में कांग्रेस की सत्ता बचाने के लिए पसीना बहाना पड़ेगा। वहीं महाराष्ट्र, गोवा, बिहार में भाजपा के लिए सहयोगियों को साधे रखने की चुनौती होगी। इसके अलावा राजस्थान में दोनों ही परिस्थितियों में सियासी समीकरण में बदलाव आएगा। दरअसल लोकसभा चुनाव 2019 के नतीजे केंद्र की राजनीति में राजग ही नहीं, कांग्रेस सहित कई राज्यों के साथ साथ क्षेत्रीय दलों में क्षत्रकों का लिटमस टेस्ट होगा। आपको बता दें कि सपा, बसपा, राजद, राकांपा, डीटीपी, आप सहित कई क्षेत्रीय दलों अगर कश्मीरी नहीं पाए तो इससे संबंधित राज्यों के विपक्षी के नतीजों में नए विकल्पों को खोजना शुरू हो जाएगी। वहीं बेहतर प्रदर्शन के लिए क्षेत्रीय क्षत्रपों का सियासी कद बढ़ेगा।
जी
जी हाँ दोस्तों, ममता बनर्जी का सियासी कद तय करेगा चुनाव। राजद दोहरा सत्ता में आए तो पश्चिम बंगाल में सत्तारूढ़ टीएमसी को अपने विधायकों, नेताओं और कार्यकर्ताओं को पार्टी से जोड़े रखने के लिए बहुत बड़ी चुनौती होगी। चुनाव पूर्व ही पार्टी के कई सांसद और विधायक भाजपा में शामिल हो चुके हैं। खुद प्रधानमंत्री मोदी ने दावा किया है कि टीएमसी के 40 विधायक भाजपा के संपर्क में है। अगर टीएमसी ने बेहतर प्रदर्शन किया तो केंद्र की राजनीति में पार्टी के सुप्रीमो ममता बनर्जी का कद और बढ़ जाएगा। जी हां दोस्तों, मध्य प्रदेश में कमलनाथ को सामने आएगी दोहरी चुनौती। मध्य प्रदेश में बसपा के समर्थन में मुश्किलें बहुत हासिल करने वाली कांग्रेस और जहां आपसी खींचतनाव है, वहीं बसपा लगातार संपर्क वापस लेने की धमकी दे रही है। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बेहतर प्रदर्शन को देखते हुए बड़ी चुनौती हो सकती है। इस चुनाव के परिणाम के लिए उनके सरकार का भविष्य तय करेगा। अगर दोहरा सत्ता आया तो वह कांग्रेस के लिए सरकार बनाने के लिए खड़ी चुनौती होगी। कर्नाटक में फिर शुरू हो सकता है नाटक। लोकसभा चुनाव 2019 में भाजपा ने देश भर में संतानवे सांसदों का टिकट काटा है, लेकिन कर्नाटक के सभी सांसदों को दोबारा मैदान में उतारा है। दरअसल यह अपने घर में असंतोष नहीं बढ़ाने देने की रणनीति है। पार्टी घर मजबूत कर राज्य की जेडीएस और कांग्रेस गठबंधन की एचडी कुमारस्वामी सरकार पर हमला करने की तैयारी में है। एनडीए दोबारा सत्ता में आए तो नए सिरे से ऑपरेशन लेटर शुरू हो जाएगा। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र के फिर हमलावर हो सकते हैं शिवसेना। एनडीए के केंद्र की सत्ता खोने की स्थिति में बेमुश्किल साथ चुनाव लड़ने के लिए राजी हुई शिवसेना पर रुख हमलावर हो सकता है। पार्टी भाजपा पर दबाव बढ़ाएगी। वैसे भी शिवसेना राज्य की सीएम पद पर अपना अधिकार मानती है।
ऐसे अगर केंद्र की सत्ता आई तो शिवसेना को थामे रखना भाजपा के लिए बड़ी चुनौती हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, गोवा में सहयोगी तलाश कर सकते हैं नया विकल्प। गोवा के सीएम मनोहर पर्रिकर के निधन के बाद भाजपा के सूबे में किसी तरह हालत को संभाला, मगर लोकसभा चुनाव के नतीजे विपरीत आने पर समर्थन दे रहे सहयोगी दल अपनी नई भूमिका तलाश सकेंगे। तौर पर केंद्र की सरकार में कांग्रेस को प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से भूमिका सहयोगी दलों को लुभा सकती है। जी हाँ दोस्तों, नतीजों का परिणाम इन राज्यों पर पड़ सकता है भारी असर। प्रतिकूल परिणाम आने पर अचानक राजग में वापसी करने वाले जदयू अध्यक्ष और सीएम नीतीश कुमार के रुख में तकलीफ आ सकती है। अगर राज्य में एनडीए बेहतर प्रदर्शन करती है तो गठबंधन पर किसी तरीके का आंच नहीं आएगी। वहीं राजस्थान की राजनीति की भी सीधे तौर पर प्रभावित होगी। सत्ता में राजा की वापसी के अलावा सत्तारूढ़ कांग्रेस के राज्य में बेहतर प्रदर्शन न करने की स्थिति में खासतौर से अशोक गहलोत की मुश्किलें बढ़ जाएंगी।